नमस्कार सभी को मैं सुधा गुस्वामी पुना आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ अभी जैसा कि हम लोग स्कूल रेटिनेस के तहट बालबाटिका पे कारे कर रहे हैं और उसका अपलेकी करण रजिस्टर वर्क भी हमारे त्वारा किया जा रहा है तो उसी के परिपेक्ष में आज का वीडियो बहुत महत्पून है हमें एक फॉर्मेट प्रदान किया गया है और डे बाई डे जो कैलेंडर गतिविदिया हम लोग आयूजित कराते हैं बच्चों से उसका अभी लेकी करण इसी फॉर्मेट पे हमें करना है इसमें नए दो बिंदू है पहला प्रतिभाग करने वाले बच्चों की संख्या और दूसरा है नोडल सिच्चक जिसके द्वारा गतिविदिया संचालित कराई जा रही है और इस पे इस पस्ट दिया हुआ है कि प्रतिदिन की गतिविदिया एक पेश पे अंकित की जाएंगे मतलब साथ दिवस का अलग-अलग अभी करण होगा तो ये पूरा हमें एक फॉर्मेट प्रदान किया गया है हमारे लिए सुविद्धा भी है कि हमें इसी के अनुसार पुरा गतिविदियों का संचालन कराने के बाद अब लेकी करण करना है तो आईए देखते हैं कि क्या स्वरूप है इसका और कैसे हमें इसको भरना है अगर आपने प्रद्धम सब्ता की गतिविदियां भर लिए हैं तो दूती सब्ता की गतिविदियों को इसी फॉर्मेट के अनुसार भरिएगा तो चलिए फॉर्मेट की तरफ आते हैं किस तरह से करना है इसको छोटा छोटा मैंने कर दिया है देखे उपर इसके लिखा है स्कूल तयारी मॉडियूल बालवाटिका के बारह सब्ता की समय सारणी के अनुसार कतिविदियों के संचालन और अभलेखी करन का स्वरूप तो जब उपर देखेंगे हीडिंग तो उसका यही आएगा कि स्कूल तैयारी जो मॉडियूल है उसका अब लेखी करन का यह पूरा प्रारूप है इसको मैंने दो भाग में किया है ताकि वीडियो में स्पस्ट दिखे तो इस तरह सा आ जाएगा उसके पास यह इतने कॉलम हमारे बन जाएंगे पहले दिनांग उसके बाद दिवस फिर आ जाएगा बालवाटी का पाच प्लस फाइप प्लस व कक्षा एक कि अंतर गत कराई जाने वाली गत्विधियों का समया अनुसार विभाजन यहां बेविभाजन दिखाना है अब उसके बाद कराई गई की संख्या इसमें अगर आपका को लोकेटेड अंगनवाडी केंद्र है तो पाच प्लस बच्चे और गच्छा एक दोनों सम्मिली तुरूप से आपको दिखाना पड़ेगा कि इतने बच्चों ने प्रदिभाग किया और अगर आपका को लोकेटेड नहीं है तो आप सिर् अगले कॉलम में हमें जिस सिच्छक सिच्छे का ने की गतविदिया कराई है जो नोडल सिख्षक है कि उनका नाम यहाँ पर अंकित हो जाएगा अब आते हैं नीचे के फॉर्मेट की ओर उपर इस तरह से आप बना लेंगे नीचे जैसे यह 25 चार 2022 यहाँ पर दिया हुआ ह यहाँ पर दिन का नाम आ गया है सोमवार उसके बाद जो हमें गतविदिया करानी उनको हम इस तरह कॉलम्स में लिख लेंगे जैसे सबसे पहले मॉर्निंग सर्किल टाइम उसके बाद स्वत्तंत्र खेल भासा और साक्षर्ता का उसल कला संबंधी गतविदिया गणेत ईव आपको इन ही कॉलम्स में भर देना है बहुत ही आसान हो गया है यह पुरा प्रारूप आने से कोई कर्फ्यूजन नहीं होगा और सबका जितने भी नोडल सिच्छक है या नोडल सिच्छक संकूल है उनका अब लेकी करण एक समान होगा और प्रदिबाग कर रहे हैं इस प्रारूप के आजाने से यह देखे पूरा जो फॉर्मेट है जो प्रारूप है कुछ इस तरह से है यहाँ पे सारी करदविदियों के नाम लिखना है और कराई गई करदविदियों का फ्यवरण प्रदिबाग कर रहे हैं बच्चों की संक्या और नोडल सिच्छक और यहाँ पे दिनांक और दिन अंतमेज फॉर्मेट के एक नोट लिखा हुआ है कला करा आपे दोड़ सा जिन प्रात्मिक वो कंपोजिर विद्यालेयों में आंगनवारी लोकेटेड है वहाँ 5 प्लस वो कक्षा एक दोनों इस तरह के बच्चों को उक्त कतिविदियों मे समलित किया जाना है जहां आंगनवारी को को लेकेटेड नहीं है वहाँ कच्चा एक के बच्चों को समलित किया जाना है एक पेच पर एक दिवस की गतिविदियों का अब लेखी करन करना है तो बहुत ही सरल हो गया है सारी चीज़ें बहुत इसपस्ट हैं और आपको जो मे उसी फॉर्मेट पे बना करके अभी अकले वीडियो में आपको शेयर करूंगी आप एक बार देख सकते हैं और अपना अबले की करण कर सकते हैं आशाय आपको मदद मिलेगी धन्यवाद